हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि TradingView से Nirmal Bang में ऑर्डर कैसे लगाएं। तो जैसे लास्ट वीडियो थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था एपीआई कैसे क्रिएट करते हैं, एपीआई कैसे लेते हैं और कनेक्शन कैसे बनाते हैं एंड एक ऑर्डर भी लगा के दिखाया था। अब मैं सेंटेक्स जनरेटर में जो भी सेंटेक्स हैं उनका क्या काम है वो दिखाऊंगा। तो मेरे पास जो डेमो अकाउंट Nirmal Bang की तरफ से मुझे मिला है उसके अंदर बैलेंस नहीं है, तो बस मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा जिससे आप चीज़ों को समझ जाओगे और कुछ ऑर्डर लगा के दिखा दूंगा जो कि रिजेक्ट होंगे, क्योंकि फ़ंड तो है नहीं और मैं मेरे पास कोई डीमेट अकाउंट है नहीं जिसके अंदर मैं फ़ंड डाल के इस चीज़ को चेक कर सकूं, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो I hope आपको पता होगा एपीआई कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप उस वीडियो को देख लेना, एपीआई क्रिएट कर लेना। विद इन टू मिनट के अंदर आप एपीआई क्रिएट कर लोगे। वीडियो दस से बारह मिनट की आपको एक बार देखनी पड़ेगी। तो जैसे कि हम लास्ट टाइम अगर आपने उस वीडियो को देखा हो तो आपको पता होगा कि हम सेंटेक्स जनरेटर पेज की बात कर रहे थे। ये रहा सेंटेक्स जनरेटर पेज और यहाँ पर हम एन बंक को देख रहे थे क्योंकि हमने एन बंक के सेंटेक्स निर्मल ब्रोकर पे बंक पे काम करेंगे। तो इस तरीके से हमें ये सेंटेक्स देखने हैं। तो अगर आप देखोगे यहाँ कुछ सेंटेक्स है जैसे regular, cancel, exit, alternative symbol, fully algo, auto strike price strategy. तो पहले मैं आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ। रेगुलर काम करता है जैसे आपको ओनली बाय सेल करना है। सपोज मानो आपको कोई एसबीआई का स्टॉक बाय करना है तो आप बाय कर सकते हो, सेल करना है तो सेल कर सकते हो। तो ये काम करता है खाली बाय और सेल करने का, इसका और कोई काम नहीं है। कैंसिल ऑर्डर, किसी भी पोजीशन को आपने लगा रखा है उसे कैंसिल करना, पोजीशन नहीं, ओपन ऑर्डर। ओपन ऑर्डर क्या होता है जी, जैसे कोई चीज़ सौ रुपये पे चल रही है, आपने नब्बे रुपये पे लगा रही है तो पेंडिंग में, पेंडिंग ऑर्डर को अगर आपको कैंसिल करना है तो इसलिए कैंसिल ऑर्डर का सेंटेक्स बनता है। एग्जिट ऑर्डर का क्या काम करता है, कोई भी आपकी पोजीशन है आपको उसे एग्जिट करना है तो इसकी कुछ कंडीशन होती है, आप अपने अकॉर्डिंग कंडीशन के अकॉर्डिंग उस पोजीशन को कैंसिल कर सकते हो। जैसे एनएससी की करनी है, बीएससी की करनी है, एनएफओ की करनी है, डिपेंड टू आपके कि आप किस हिसाब से करना चाहते हो। अल्टरनेटिव सिंबल, ये अल्टरनेटिव सिंबल एक हमारा फीचर है। इसका मतलब ये होता है, सपोज मानो आप बैंक निफ्टी में काम कर रहे हो तो बैंक निफ्टी में बहुत सारे लोग काम करते हैं ऑप्शन पे, उन्हें पता नहीं होता कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस उनकी बाय हुई है। सपोज मानो आप कोई भी स्ट्राइक प्राइस बाय कर लेते हो और आप चाहते हो कि वो जब मेरा सिग्नल आए वो एग्जिट हो जाए, तो हम खाली बैंक निफ्टी लिखते हैं, तो हम स्टार्टिंग के वर्ड मैच करते हैं बैंक निफ्टी के एंड हम उसे क्लोज कर देते हैं, आपकी पोजीशन को रिवर्स कर देते हैं। अगर आपने एक लॉट बाय कर रखा है तो हम उसे क्लोज कर दें एक लॉट सेल करके, इसे अल्टरनेटिव पोजीशन कहते हैं। मैं इसके बारे में भी अभी दिखा दूंगा। अब मोस्ट ऑफ द यूज जो जो होता है फुल्ली एल्गो यूज होता है कैश मार्केट में, फ्यूचर में। इसका मतलब ये होता है कि पुरानी पोजीशन को क्लोज करना, नई पोजीशन को ऐड करना। मतलब कि आपके पास अगर कोई पुरानी पोजीशन है उस सिंबल में, उस कंडीशन में, तो उसे क्लोज कर देगा, नई पोजीशन ऐड कर देगा। अगर नहीं है तो पुरानी पोजीशन फॉल्स हो जाएगी, मतलब वो कमांड नहीं चलेगी और नई पोजीशन ऐड हो जाएगी। ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट इसी का यूज होता है।
ऑटो स्ट्राइक प्राइस ये ऑप्शन का है। सपोज मानो आप बैंक निफ्टी के चार्ट से, बैंक निफ्टी फ्यूचर के चार्ट से आप ऑप्शन बाय करना चाहते हो तो इसका यूज़ कर सकते हो। इसके लिए मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है अलग अलग ब्रोकर पे, आपको उसे समझना पड़ेगा। एक डेमो मैं आपको इसमें दे दूंगा। अब स्ट्रैटेजी या सेंटेक्स है, स्ट्रैटेजी जो सेंटेक्स है ये TradingView पे जैसे आपको पता होगा तीन तरह की चीज़ें होती हैं। एक इंडिकेटर होता है, एक स्ट्रैटेजी होती है, एक अलर्ट फंक्शन होता है। तो कई लोग स्ट्रैटेजी में काम करते हैं। स्ट्रैटेजी के अंदर क्या होता है, आपको एक ही अलर्ट्स मिलता है, वो डायनेमिक चलता है। तो आप स्ट्रैटेजी का सेंटेक्स लगा दोगे तो डायनामिक ही जब बाय आएगा तो बाय कर लेगा, सेल आएगा तो सेल कर देगा, एग्जिट आएगा तो एग्जिट कर देगा। इसमें पार्सल एग्जिट में आपका काम नहीं करेगा। अगर आप पार्सल एग्जिट करोगे तो आपको डायनेमिक सेंटेक्स बनाने पड़ेंगे, वो एक एडवांस चीज़ है। तो अभी मैं आपको एक लाइव डेमो दिखा देता हूँ। तो जो जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं वो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले होता है ऑटो स्ट्राइक प्राइस। सपोज मानो मैं आप चार्ट पे चलता हूँ और यहाँ पर एक बैंक निफ्टी का चार्ट खोल लेता हूँ, बैंक निफ्टी फ्यूचर का चार्ट खोल लेता हूँ क्योंकि मार्केट जल्दी बंद हो जाएगी। बैंक निफ्टी फ्यूचर, और ये फ्यूचर का चार्ट खोल लिया। आप इंडेक्स फ्यूचर कुछ भी खोल सकते हो, मैंने फ्यूचर खोल लिया। अच्छा, आपको जैसे पता होगा TradingView पे ऑप्शन का चार्ट नहीं होता, ठीक है। तो आपको जो ऑप्शन में अगर काम करना है तो आपको ऑटो दो तरीके से ऑप्शन में काम कर सकते हो। एक तो होता है कि आपको पता है भाई मेरे को ये कॉल बाय करनी है और ये पुट बाय करनी है, तो आप उसमें पूरा स्ट्राइक प्राइस डालते हो। एक होता है हमें पता ही नहीं हमें क्या बाय करना, हमें in the money out the money वाला आ, काम करना है, तो इसे हम कहते हैं ऑटो स्ट्राइक प्राइस। तो आप इंडेक्स से भी काम कर सकते हो और फ्यूचर से भी काम कर सकते हो। एज एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी फ्यूचर का प्राइस चल रहा है सैंतालीस हज़ार छः सौ पिछहत्तर रुपये आपके सामने। तो हम एक सेंटेक्स बनाएंगे जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। मैं पहले ऑटो स्ट्राइक प्राइस से शुरुआत कर रहा हूँ रेगुलर। अब यहाँ पर पूछ रहा है विथ क्लोज और without close, sorry without close और with close. With close without close का मतलब है कि पुरानी पोजीशन को क्लोज नहीं करना, खाली नई पोजीशन ऐड करना। और विथ क्लोज का मतलब है कि पुरानी पोजीशन को क्लोज करना, नई पोजीशन को ऐड करना। तो जो most of the time use करते हैं वो विथ क्लोज यूज करते हैं। अब हमने ले लिया सी। अब यहाँ पर हमें एक सिंबल डालना है। सिंबल में आपको क्या डालना वो दिखा देता हूँ। आपको इधर आना है, सिंबल पेज पे आना है, ग्लोबल सिंबल पे आना है और यहाँ पर आपको नियर बाय एक्सपायरी सर्च करनी है। ये गए बैंक निफ्टी डाला हमने, तो हमें जैसे पता है आज आठ तारीख है और जो नियर बाय है वो ग्यारह तारीख की एक्सपायरी है। तो चौबीस क्या सन है, ग्यारह क्या है आपका वो है तारीख है। और ये ग्यारह के बाद जो जीरो जीरो लगा हुआ है, एक मिनट में देख लेता हूँ। हाँ, ग्यारह के बाद जो जीरो लगा हुआ है, अच्छा हाँ, ये दस तारीख की एक्सपायरी है, जो एक है चौबीस एक मतलब जनवरी हो गई और दस तारीख की एक्सपायरी होगी। तो हमें क्या करना है, हमें खाली स्ट्राइक प्राइस तक कॉपी करना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। हमें सॉरी एक्सपायरी तक कॉपी करना है। तो हमने एक्सपायरी तक कॉपी करा इस चीज़ को, क्योंकि जो प्राइस आएगा, स्ट्राइक प्राइस आएगा, वो हम डायनेमिक लेंगे, near by, in the money, out the money, वो कैसे लेंगे मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। हमने इसे कॉपी करा, सेंटेक्स पेज पे गए, इसे डाल दिया। अब हमें, हमने इसे बता दिया कि बैंक निफ्टी 24 मतलब 2024 जनवरी 10 तारीख में हमें काम करना है। एनएफओ कर दिया क्योंकि ये आपको पता है कि उसके अंदर है। लोड साइज इसके अंदर 15 का होता है तो हम 15 डालेंगे, बाय करेंगे, मार्केट करेंगे, इंट्राडे करेंगे, नियर बाय। अब ये नियर बाय क्या है ये आपको समझना है। देखो बैंक निफ्टी में जो गैप होता है स्ट्राइक प्राइस में वो हंड्रेड रुपीज़ का होता है, निफ्टी के अंदर पचास रुपये का होता है, और किसी स्टॉक में काम करोगे तो कम का होता है। तो आपको जो गैप होता है वो करेक्ट डालना है। तो बैंक निफ्टी में मैं काम कर रहा हूँ, हंड्रेड का डालूंगा, कॉल को हम मैं जीरो रखूंगा। ये क्या है, ये in the money out the money के लिए। अभी मैं आपको इसका यूज बता दूंगा, पहले अभी डिफॉल्ट जीरो रख के प्लस कर देते, जनरेट कर देते। अब इसमें एक कोड जनरेट हुआ है, इसमें हमने ये बता रहे कि भाई पुरानी पोजीशन क्लोज हो जाए। पुरानी पोजीशन कौन सी क्लोज हो जाए, जो बैंक निफ्टी 24 इससे स्टार्ट हो, मतलब जिसका पीछे का वर्ड ये हो। हो सकता है कि अभी इनकी पोजीशन बुक मैंने देखी नहीं है, तो हो सकता है आपकी पुरानी पोजीशन क्लोज ना हो। तो ऐसे में आप क्या करोगे, सेंटेक्स को जनरेट करने के बाद ये जो नंबर है, जो आपकी एक्सपायरी डेट है, इसे डिलीट मार देना, तो जो भी आपकी बैंक निफ्टी इंट्राडे के अंदर पोजीशन होगी वो क्लोज हो जाएगी। अभी हम इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद इधर जाएंगे, एक अलर्ट्स बना लेंगे। आप चाहो तो कोई भी इंडिकेटर लगा के इसे डाल सकते हो, जैसे मैंने इंडिकेटर लगाया तो इंडिकेटर लग गया। अब मैं इसमें डालूंगा तो इसके हिसाब से वो बाय सेल करता रहेगा, पीसी ऑन हो ऑफ हो डजेंट मैटर। बट मैं अभी इंडिकेटर के बिहाफ पे आपको नहीं समझाऊंगा क्योंकि इंडिकेटर के सिग्नल आएंगे लेट लेट और वीडियो बनानी है जल्दी, तो इसलिए मैं हर वीडियो के अंदर एक हॉरिजॉन्टल लाइन का एग्जाम्पल लेता हूँ जिससे आपको एक आइडिया लग जाए। तो ये आए और हम इधर गए, राइट क्लिक करा, ऐड अलर्ट करा और इसके अंदर ये सेंटेक्स डाल दिया। और यहाँ सेंटेक्स डालने के बाद लग दिया, ऑप्शन लिख देते, ऑप्शन लिख दिया। अच्छा मैं ये कह रहा था इसके अंदर दो जगह सिंबल लिखे हुए, सेंटेक्स लिखे हुए, एक ये लिखा हुआ और एक ये लिखा हुआ। ठीक है जी, आप देखोगे तो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। तो हो सकता है आपके अगर पुरानी पोजीशन क्लोज नहीं हो रही है तो स्टार्टिंग के वर्ड जो पहला सिंबल है, मैं एक बार सेंटेक्स पे जाके दिखा देता हूँ आपको। सेंटेक्स कहाँ गया हमारा, अभी हमने बनाया था, ये रहा। जो हमारा एएस की वैल्यू है इसको आपको खाली बैंक निफ्टी कर देना और इसको जो है जो जनरेट होने के बाद आया उस वैसा ही रहने देंगे। अगर क्लोज नहीं हो रही, क्योंकि अभी मेरे पास पोजीशन बुक नहीं है, मेरे पास डाटा नहीं है, तो मैं चेक नहीं कर पा रहा। अगर नहीं हो रही तो आपको ये करना है। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, इधर गए और हम इसको अभी ऐसा रख रहे हैं, अगर हमें पुरानी पोजीशन क्लोज में इशू आ रहा होगा तो हम इसको हटा देंगे, खाली बैंक निफ्टी लिखा रहने देंगे। एएस की वैल्यू, एएस की वैल्यू खाली बैंक निफ्टी, इसका मतलब पुरानी पोजीशन जो है वो क्लोज हो जाए अगर जो बैंक निफ्टी इंट्राडे की है। आप क्रिएट करा, क्रिएट करने के बाद आप देखोगे मैं अपने अकाउंट में आता हूँ, जो ये अकाउंट है, और यहाँ पर आप देखोगे ऑर्डर बुक, ऑर्डर बुक में गया तो चार ऑर्डर सुबह से लगे हुए हैं, जिसमें से मैंने लास्ट वीडियो में दो ऑर्डर लगा के दिखाए थे एनटीपीसी के। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसे ट्रिगर करता हूँ। जैसे मैं इसे ट्रिगर करूंगा, आप एक चीज़ नोटिस करना, ये ट्रिगर होगा तो इधर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया और मैं इधर गया तो आप देखोगे इसने क्या करा, 10 जनवरी 2024 की क्या ली है, थोड़ा सा इसे देखते हैं, देखने के लिए तो ये छोटा है, इसमें तो दिख ही नहीं रहा कि कौन सा लिया है। रुको इसमें जाके देखे, इसमें भी नहीं दिखेगा। तो ये मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है कि इसमें मैं स्ट्राइक प्राइस नहीं देख पा रहा और इसे देखने के लिए मेरे को क्या करना चाहिए वो देख लेता हूँ कि किसी तरीके से ये दिख जाए। एक्सपोर्ट डाटा, अच्छा इनके यूआई में एडजस्टमेंट का नहीं दे रखा जिससे मैं ये पता कर सकूँ कि ये क्या स्ट्राइक प्राइस है। पर आप देखोगे ऑर्डर मेरा लग गया था, रिजेक्ट हो गया था। अभी मैं समझा दूंगा, फिर भी मैं एक बार कोशिश करके देखता हूँ कि इसके अंदर क्या हो सकता है। एडिट पे क्लिक करके देखते हैं, एडिट से कुछ हो रहा है नहीं। ये क्या है, व्यू हिस्ट्री, व्यू हिस्ट्री पे गया, हाँ व्यू हिस्ट्री से दिख जाएगा। तो व्यू हिस्ट्री पे गया तो आप देखोगे बैंक निफ्टी 10 जनवरी 2024 की सैंतालीस हज़ार सात सौ का इनने क्या लिया, कॉल ली। अब क्यों ली ये मैं आपको समझा देता हूँ। देखो इधर चल रहा है सैंतालीस हज़ार सात सौ पच्चीस, नियर बाय क्या होता है, अगर 50 से नीचे कम है, मतलब सैंतालीस हज़ार सात सौ पचास से कम है तो ये सात सौ, सैंतालीस हज़ार सात सौ की बाइंग करेगा। अगर सैंतालीस हज़ार पचास से अबाउ है तो ये सैंतालीस हज़ार आठ सौ की कॉल को बाय करेगा। ठीक है, हमारे पास कोई पुरानी पोजीशन थी नहीं तो इतने पुरानी पोजीशन को काटा नहीं, बस नई पोजीशन लगा दी। और वैसे भी हमारे ऑर्डर रिजेक्ट हो रहे तो हम पोजीशन को वैसे भी होल्ड नहीं कर सकते क्योंकि फंड है नहीं। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जब हमने सेंटेक्स जनरेट करा था तो भाई इनने सैंतालीस हज़ार की ली, पर कई लोग होते हैं वो कहते हैं कि भाई मुझे है ना एकदम इन द मनी नहीं चाहिए, मुझे तो 200 पॉइंट नीचे चाहिए। तो ऐसे में आप क्या करोगे, आप यहाँ पर 200 डाल के माइनस कर दोगे। ठीक है जी, 100 चाहिए, 200 चाहिए, 300 चाहिए, माइनस करना है तो माइनस करोगे, प्लस करोगे तो अबव हो जाएगा। तो अभी मैं माइनस करके जनरेट करता हूँ, कॉपी करा और दोबारा से इस ऑर्डर को ट्रिगर करने के लिए एडिट एडिट करूंगा। TradingView की आपको अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए जब भी आप एल्गो कर पाओगे, अदरवाइज आपको इशू आएगा। तो लर्निंग करनी पड़ेगी आपको TradingView पे। और मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको TradingView अच्छे से आता है। तो मैंने ये सेव करा। अब हमने क्या करा है, कैलकुलेशन, जो कैल का पैरामीटर है, जो कैल का पैरामीटर है उसे टू हंड्रेड करके माइनस कर दिया। अब आप देखोगे, अब एक चीज को नोटिस करना, जब मेरा अलर्ट्स आएगा, जो ये प्राइस चल रहा है ना, इस प्राइस को देखना क्या था। तो अभी हम इसको ट्रिगर कराने जाते हैं। अच्छा ये अलर्ट्स क्या है मैं थोड़ा सा समझा दूं। जब ये कैंडल इस लाइन से टच होगी तो मेरा अलर्ट्स आ जाएगा। अब मैं इतनी देर वेट तो नहीं कर सकता ये कैंडल वहां तक पहुंचे, इसलिए मैं क्या करता हूँ, हॉरिजॉन्टल को कैंडल के फ्रंट पे रख देता हूँ, जिससे मेरी कंडीशन मैच हो जाए। तो ये 702 पे समथिंग मैच हुआ। और अगर आप इधर जाके देखोगे तो अब मैं दिखा देता हूँ, जो ऑर्डर लगा मेरा ये लगा दूसरा ऑर्डर आपके सामने। और मैं व्यू हिस्ट्री पे जाता हूँ तो ये देखो इनने क्या लगाया, सात सौ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ लगाया। तो जो मेरा राउंड ऑफ होके ऑटो स्ट्राइक का प्राइस बना था वो बना था सैंतालीस हज़ार सात सौ, और हमने क्या बोला था 200 माइनस में चाहिए हमें, तो इनने सैंतालीस हज़ार पाँच सौ लगाया। इस तरीके से आप ऑटो स्ट्राइक प्राइस में काम कर सकते हो। I hope आपको समझ आ गया होगा, समझ नहीं आया होगा तो एक बार आ, हमारी सपोर्ट टीम से बात कर लेना, वो आपकी हेल्प कर देंगी। ये तो हो गया ऑटो स्ट्राइक प्राइस का फीचर। अच्छा ये चीज आप बोलोगे भाई मेरे को कॉल की हो रही, पुट की भी तो चाहिए, तो आप दो सेंटेक्स बनाते हो, वो मैं दिखा देता हूँ। पहले बनाते हो आप एक कॉल का सेंटेक्स, ये वाला आप लॉन्ग के सेंटेक्स में, लॉन्ग के अलर्ट्स में डालते हो, एक बनाते हो पुट का सेंटेक्स। पुट का सेंटेक्स कैसे बनता है? पुट के सेंटेक्स के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, यहाँ पी टाइप कर देना होता है। और अभी जो कैलकुलेशन है इसे फिर मैं डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ क्योंकि हमें नियर बाई ही चाहिए, in the money out the money नहीं लेना। अगर आपको लेना है तो प्लस माइनस आप वैल्यू डाल के कर सकते हो। अब मैंने करा, कॉपी करा, इस अलर्ट्स को भी टिकर करा के दिखा देता हूँ। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि यहाँ पर अभी तक हमारी सी ई सी कॉल ही लिखी हुई आ रही है। हमने कॉल ही बाय करी है तो हम पुट बाय करते हैं। पुट बाय करने के लिए हम क्या करेंगे, ऐड अलर्ट पे जाएंगे, इधर गए, सेंटेक्स को चेंज करा। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना, मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था मैंने वेबहुक पहले से सेट कर रखा है। अगर आपका वेबहुक सेट नहीं है ऑर्डर आपके ब्रोकर पे जाएगा नहीं। अब मैंने इसे सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं इसे ट्रिगर करा रहा हूँ क्योंकि कैंडल तो वहां तक पहुंचने में टाइम लेगी और मेरे को वीडियो जल्दी बनानी है, तो इस चक्कर में मैं इसे ट्रिगर करा रहा हूँ। अलर्ट्स आएगा, यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा। तो जैसे अलर्ट्स आए रिफ्लेक्ट हो गया। अब हम चलते हैं इधर, तो ये मेरा पी का ऑर्डर आ जाना चाहिए था और क्यों नहीं आया एक बार देख लेते हैं, पेज को रिफ्रेश करके देख लेते हैं क्योंकि मेरे को लगा नहीं कि ऑर्डर आया है। और ये रहा ऑर्डर बुक देख लेते हैं। ऑर्डर में तो कहीं से कहीं तक नहीं दिखा। अच्छा जो अभी हमने पी का ऑर्डर डाला वो आया नहीं, और क्यों नहीं आया एक बार फिर से देख लेते हैं कि सेंटेक्स में तो कोई गलती नहीं होगी हमसे। रुक जाइए मैं इधर जाता हूँ और इसके अंदर अच्छा जो सेंटेक्स मैंने चेंज करा था ना, अभी भी आप अगर देखोगे तो जो राइट साइड में ये सेंटेक्स आ रहा है, जैसे मैं कर्सर ले जा रहा हूँ उसमें आपको सी दिख रहा होगा। हमने सेंटेक्स चेंज ही नहीं करा, जो ऑर्डर आया है हमारा वो सी का ही आया है, दोबारा से ऑर्डर लग गया। तो ये मेरे को दोबारा करना पड़ेगा। आप देखोगे तो तीन ऑर्डर लग गए, ये तीसरा ऑर्डर भी अभी लगा है सी का, तीन ऑर्डर हो गए। तो हम जाते हैं इधर और हमारा सेंटेक्स चेंज नहीं हुआ। अगर आप देखोगे तो ये देखो सी लिखा हुआ है, तो सी लिखा हुआ है इसलिए चेंज नहीं हुआ। हम फिर से चेंज करते हैं, अब कंट्रोल we करके हमने पेस्ट कर दिया, सेव कर देते। अब ऑर्डर आएगा हमारा बी का, क्योंकि ये हमारी मिस्टेक थी, हमने सेंटेक्स चेंज नहीं करा था। अब मैं इसे चेंज करता हूँ, अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आते इधर रिफ्लेक्ट होगा, वेट करते आया। अब हम इधर गए और यहाँ पर आप देखो पी लिखा आ गया, ये रहा पी। और अगर मैं इसको व्यू पे क्लिक करूँगा तो ये देखो इनने नियर बाय जो इसका बना था सैंतालीस हज़ार सात सौ की पी ली। अब इसका एक बेसिक तरीका आपको बता देता हूँ, लोग किस तरीके से काम करते हैं। दो अलर्ट्स बनाते हैं। सपोज मानो ये मेरी पी की हो गई, एक हॉरिजेंटल लाइन में डाल देता हूँ रेड ग्रीन कलर की, और ये हो गई मेरी लॉन्ग की बाय करने की। तो अब मैं अगर इसके अंदर बात करूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं एड अलर्ट पे गया, मेरे पास पहले का सेंटेक्स है सी वाला, तो मैंने सी वाला सेंटेक्स इसके अंदर पेस्ट करने की कोशिश करता हूँ। रुक जाइए, ये रहा सी वाला सेंटेक्स, I think ये वाला होगा, एक मिनट, हाँ सी वाला सेंटेक्स ये रहा, मैंने ये कर दिया। तो अगर आप देखोगे कि दो लाइन हो गई, इस ये लाइन इसलिए दिखा रहा हूँ कि मैं इंडिकेटर पे नहीं दिखा रहा, आपके इंडिकेटर में दो सिग्नल होंगे, एक बाय का एक सेल का। तो अब ये देखो जैसे अब मैं ग्रीन लाइन को टच करूंगा तो मेरा कॉल लगेगा। ये अलर्ट्स आने दो, मैं दिखा देता हूँ। ये ग्रीन लाइन टच हुई, अब यहाँ देखो मेरा कॉल बाय हो गया। अगर मेरे पास फंड होता तो पुरानी पोजीशन मेरी कट जाती है पुट की और कॉल बाय हो जाता। अब मैं जैसे रेड लाइन को टच करूंगा तो क्या होगा, मेरा पुट बाय हो जाएगा, क्योंकि हमने दो सेंटेक्स यूज कर रहे हैं। अभी देखो दोबारा करा, इधर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया, इधर गया, तो ये मेरा पुट बाय हो गया। तो ये सारे ऑर्डर रिजेक्ट हो रहे हैं, क्यों रिजेक्ट हो रहे हैं? क्योंकि फंड कम है। इस तरीके से आप इस ऑर्डर को लगा सकते हो। इसी के अंदर आगे चल के मैं टीपीएसएल का फीचर दे दूंगा आपको, जिसके अंदर आपका एक फेक मैनेजमेंट वाला काम करेगा, उसकी भी वीडियो बना दूंगा। I hope आपको ये पता चल गया होगा ऑटो स्ट्राइक प्राइस कैसे काम करता है। ये बहुत ज़्यादा डिमांडिंग फीचर है हमारे पास, ये लगा लो बहुत सारे क्लाइंट ऑटो स्ट्राइक प्राइस पे ही काम करते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग ऑप्शन में ही काम करते हैं। अब आ जाते हैं कि सपोज मानो भाई मुझे तो ऑटो स्ट्राइक प्राइस करना ही नहीं, मुझे तो अपनी ही पसंद की चीज़ चाहिए। तो ऐसे में आप फुल्ली एल्गो पे जाओगे, रेगुलर ऑर्डर करोगे, आप यहाँ फ्यूचर भी कर सकते हो, कैश भी कर सकते हो, ऑप्शन भी कर सकते हो। ऑप्शन के अंदर कौन सा करोगे जिसके अंदर आपको पता है भाई मुझे यही लेना है। एज एग्जाम्पल मैं इधर गया सेंटेक्स पे और रुको इस सिंबल पे जाना था मुझे, हाँ सिंबल पे गया, तो सिंबल पे जाके मैंने बोला, मेरे को पहले सिंबल सही सर्च करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ सैंतालीस हज़ार सात सौ नौ, सैंतालीस हज़ार नौ सौ, सैंतालीस हज़ार की मुझे कॉल बाय करनी है भाई, मुझे पहले से पता है मुझे ऑटो स्ट्राइक प्राइस नहीं करना, तो मैं सिंबल कॉपी कर लूँगा एंड सेंटेक्स पेज पे आऊँगा, इधर डालूंगा सेंटेक्स एंड एफओ करूँगा, क्वांटिटी इस बार मैं तीस ले लेता हूँ, मतलब दो लोट हो गए बाय। इसमें आपको कुछ नहीं करना, बस आपको नियर बाय पेयर बाय जो था ऑटो स्ट्राइक बाय कुछ नहीं करना। मैंने बोला भाई मार्केट ऑर्डर डालना चाहता हूँ, ये जनरेट हो गया, कॉपी करा, इधर गया। अब ग्रीन लाइन के अंदर मैं ये कॉल का सेंटेक्स है, ग्रीन लाइन के अंदर मैं डाल देता हूँ, ये मैंने डाल दिया, सेव कर दिया एंड रेड लाइट को मैं पीछे कर देता हूँ एंड ग्रीन लाइन को मैं टच करता हूँ। जैसे मैं ग्रीन लाइन को टच करूँगा यहाँ अलर्ट्स आएगा और ये अलर्ट्स आया। अगर आप इधर देखोगे Nirmal Bang में तो ये मेरा ऑर्डर लग गया। अब ये इसे दिखा देता हूँ, तो हमने 900 का लिया था, आप देख सकते हो डायरेक्ट 900 का हमारा कॉल का ऑर्डर लगा। अगर हमारी पुरानी पोजीशन होती ये क्लोज कर देता और 900 का ऑर्डर लगा देता। इसे कहते हैं डायरेक्ट बाइंग। मुझे पहले से पता भाई मुझे क्या कॉल बाय करनी है, क्या पुट बाय करनी है, पर बहुत कम लोग इस पे काम करते हैं। सब लोग in the money auto strike price पे काम करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जब उनका सिग्नल आ रहा है उसके नियर बाई की वो कॉल और पुट बाय करना चाहते हैं। तो एक एग्जाम्पल मैंने आपको ये दिखा दिया। सपोज मानो मुझे फ्यूचर बाय करना है, तो फ्यूचर बाय करने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं फिर सिंबल चेंज कर दूंगा और कुछ नहीं करूंगा। इधर जाऊंगा, इधर जाने के बाद फ्यूचर का क्या होता है, मेरे ख्याल से मैं देख लेता हूँ फ्यूचर का कैसा होता है। फ्यूचर का चौबीस, चौबीस सन हो गया और दस, दस, सात, सत्रह, सत्रह और मेरे ख्याल से जैन आएगा, जैन एफ यू टी, हाँ ये रहा फ्यूचर का सिंबल। तो क्योंकि फ्यूचर में एक्सपायरी तो होती नहीं, तो सन चौबीस हो गया, जनवरी हो गया, फ्यूचर हो गया। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, सेंटेक्स जनरेटर पे जाता हूँ। सेंटेक्स के अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं कुछ भी ज़्यादा छेड़ा-छाड़ी नहीं करता, सिंबल चेंज कर देता हूँ। सिंबल चेंज करने के बाद मैं जनरेट कर देता हूँ। ये देखो मेरा फ्यूचर का सिंबल यहाँ अपडेट हो गया, कॉपी करा, इधर गया, अब दोबारा से मैं अपनी लाइन के अंदर जो भी मेरा इंडिकेटर स्ट्रैटेजी है उसके अंदर इस सेंटेक्स को अपडेट कर देता हूँ। एंड जैसे ही मैं इसे ट्रिगर करता हूँ तो यहाँ अलर्ट्स आएगा, वेट करते हैं अलर्ट्स का, आ गया अलर्ट्स, इधर गए तो अगर आप देखोगे तो मेरा यहाँ पर फ्यूचर बाय हो जाना चाहिए। अब ये फ्यूचर बाय क्यों नहीं हुआ ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा मुझे, एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि फ्यूचर का अलर्ट्स यहाँ पर हमें शो नहीं हो रहा। इसके लिए अब मैं लॉग में जाता हूँ और लॉग में चेक करता हूँ कि क्या एरर दिया। जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था लॉग कैसे चेक करते हैं, इधर गया, मेरा फ्यूचर का सेंटेक्स ये था। अच्छा, यहाँ पर क्या हो गया, कॉपी वर्ड यूज़ हो गया है। अगर आप देखोगे तो सेंटेक्स के अंदर कॉपी वर्ड यूज़ हो गया, जिसकी वजह से मेरे को दिक्कत आई है। और ये कॉपी वर्ड क्यों यूज़ हो गया, क्योंकि मैंने कॉपी पेस्ट करा था, तो ये देखो कॉपी वर्ड यूज़ हो गया। तो मैं इस कॉपी वर्ड को पहले डिलीट मारता हूँ, ये मेरी मिस्टेक है, एंड फिर से जनरेट करता हूँ। जैसे ही मैंने जनरेट करा एंड अब मैं जाता हूँ इधर और मैं इसके अंदर दोबारा से अपडेट कर देता हूँ। अपडेट करा और इस अलर्ट्स को ट्रिगर करता हूँ। दोबारा से अलर्ट ट्रिगर करूँगा तो आप देखोगे कि इधर अलर्ट्स आएगा। आई थिंक आ गया अलर्ट्स, इधर चलते हैं। नहीं, अलर्ट्स नहीं आया, आई थिंक आया है नहीं आया, एक बार देख लेते हैं। आ तो गया पर ऑर्डर नहीं लगा। फिर से चेक कर लेते हैं क्यों ऑर्डर नहीं लगा। लॉग चेक करते हैं, लॉग रिफ्रेश करते हैं पहले, और इधर देखते हैं सब कुछ सही है। इधर मेरे को सब कुछ सही लग रहा है, तो इसके अंदर मैं जाके चेक करके बताता हूँ आपको क्यों ऑर्डर नहीं लगा। हाँ, इन्होंने एरर दे दिया, अनऑथराइज टोकन नॉट फाउंड। अब हुआ क्या है कि जो मैं अभी वेबसाइट यूज़ कर रहा हूँ, टोकन जो हमने मॉर्निंग में लिया था अनऑथराइज हो गया। अनऑथराइज आई थिंक किस लिए हुआ होगा मैं वो बता देता हूँ, क्योंकि ये टोकन मैं भी यूज़ कर रहा हूँ और साथ में एक ए, मेरे जानकार इसी पे वीडियो बना रहे हैं, तो उन्होंने भी टोकन ले लिया होगा। अब उन्होंने टोकन अपडेट करा होगा तो मेरा टोकन एक्सपायर हो गया है। एक ही टाइम पे हम दो लोग वीडियो बना रहे हैं। आ, आप अगर उनका चैनल देखोगे तो आपको पता चलेगा, टाइम ऑफ द मनी ऐसे ही कुछ चैनल का नाम है, आ, तो उस चैनल पे वो वीडियो बना रहे, इसलिए अनऑथराइज हो गया है। तो अगर मैं अब दोबारा टोकन लेके वीडियो बना ट्रिगर कराता हूँ तो क्या होगा कि उनकी वीडियो ख़राब हो जाएगी। आ, तो आज के लिए इतना ही कि मैं ये, आपको ऑटो स्ट्राइक प्राइस दिखा चुका हूँ। दूसरा ऑर्डर इसलिए नहीं लगा कि टोकन एक्सपायर हो गया, क्योंकि किसी और ने टोकन जनरेट कर लिया है न्यू, मेरे पास पुराना टोकन है। एंड अगर आप एरर में देखोगे तो ब्रोकर के साइड से ये मेरे को नोटिफिकेशन मिल गई कि भाई टोकन अनऑथराइज, मतलब जो आप टोकन अब हमें भेज रहे हो ऑर्डर लगाने के लिए अनऑथराइज है, बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि एक इंसान ने टोकन जनरेट करके लगा रहा तो पुराने टोकन को अनऑथराइज कर दिया है। तो thank you for watching this video and bye. I hope आपको पता चल गया होगा। फिर भी आपको रिलेट इससे रिलेटेड डाउट है तो मुझसे आप पूछ सकते हो, हमारी सपोर्ट टीम से आप बात कर सकते हो। एंड साथ ही इससे रिलेटेड और भी वीडियो इस ब्रोकर से रिलेटेड मैं अपडेट कर दूंगा, तो आपको काफ़ी सारी नॉलेज मिल जाएगी। Thank you for watching this video and bye.